नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल SUNBIK Classes पे। आज का ये वीडियो है पूरे एक साल के घटनाक्रम पे आधारित रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के वन लाइनर। अगर पूरे एक साल के current affairs को रिवीजन करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले नवंबर 2022 के घटनाक्रम पे। हाल ही में एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स के फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर में दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट फॉल्कन हैवी लॉन्च किया है। स्पेस एक्स के मालिक कौन है? एलन मस्क है, और उसका शक्तिशाली रॉकेट का नाम फॉल्कन हैवी है। नेक्स्ट है, हाल ही में डीआरडीओ ने उड़ीसा तट के अब्दुल कलाम द्वीप से अग्रिम प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का तीसरा सफल परीक्षण किया है। नेक्स्ट है, 5 से 7 नवंबर को इसरो द्वारा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सहयोग से देहरादून में आकाश तट पर पहला सम्मेलन आकाश फॉर लाइफ सम्मेलन किया गया। इसका उद्देश्य अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत की प्रगति को बढ़ावा देना है। गरुड़ सेवन भारत और फ्रांस के वायुसेना के बीच 26 अक्टूबर से 12 नवंबर तक जोधपुर में इस अभ्यास का आयोजन किया गया। गरुड़ सेवन भारत और फ्रांस के बीच होता है। ये वायुसेना अभ्यास है जो जोधपुर में शुरू हुआ। नेक्स्ट है, भारत, तंजानिया और मोजाम्बिक की नौसेनाओं के बीच पहली बार त्रिपक्षीय युद्धाभ्यास का आयोजन तंजानिया में किया गया। इसमें भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस तरकश ने भाग लिया। आइए नेक्स्ट आते हैं अक्टूबर 2022 के वन लाइनर से। भारतीय वायुसेना ने स्वदेशी रूप से विकसित हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर एलसीएच प्रचंड के पहले बैच को वायुसेना में शामिल किया। भारतीय वायुसेना ने स्वदेशी रूप से विकसित हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर का क्या नाम है? प्रचंड है। नेक्स्ट है, नासा द्वारा वर्ष 2027 में शनि ग्रह के सबसे बड़े उपग्रह टाइटन का अध्ययन करने हेतु ड्रैगन फ्लाई रोटरक्राफ्ट लॉन्च किया है। शनि ग्रह के सबसे बड़े उपग्रह टाइटन का अध्ययन करने के लिए ड्रैगन फ्लाई रोटरक्राफ्ट लॉन्च किया जाएगा। चीन द्वारा हाल ही में सूर्य के अध्ययन करने के लिए पहला अंतरिक्ष आधारित सोलर टेलीस्कोप कुआफू 1 लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आईआईटी गुवाहाटी में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन किया। नेक्स्ट है, टेस्ला कंपनी की सीईओ एलन मस्क ने ऑप्टिमस रोबोट के प्रोटोटाइप का अनावरण किया। टेस्ला कंपनी के मालिक कौन है? एलन मस्क, और स्पेस एक्स कंपनी का भी मालिक है एलन मस्क। नेक्स्ट है, भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका की नौसेनाओं के बीच समुद्री अभ्यास इब्समर सेवन का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया, जिसमें भारतीय नौसैनिक जहाज आईएनएस तरकश ने भाग लिया। अगला है, इसरो द्वारा प्रक्षेपित चंद्रयान 2 ऑर्बिटर पर लगे एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर क्लास द्वारा पहली बार चंद्रमा पर सोडियम की प्रचुरता का मानव चित्रण किया गया। अगला है, सीईआरटीआईएन ने पावर सीएसआईआरटी के सहयोग से साइबर सुरक्षा अभ्यास पावर एक्स 2022 का आयोजन किया गया।
अगला है सितंबर 2022 के वन लाइनर। भारतीय नौसेना में स्वदेशी रूप से विकसित दो ड्राइविंग सपोर्ट वेसल निस्तार तथा निपुण विशाखापत्तनम में लॉन्च किए गए। इनका निर्माण हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा किया गया। ये जहाज गहरे समुद्र में पनडुब्बियों को बचाने में मददगार होंगे। अगला है आर्कटिक में लुप्त होते हुए भेड़ियों को बचाने के लिए चीन के वैज्ञानिक ने क्लोन आधारित दुनिया का पहला आर्कटिक भेड़िया बनाया है, जिसे माया नाम दिया गया है। किस देश ने बनाया है? चीन ने बनाया है दुनिया का पहला आर्कटिक भेड़िया और नाम दिया है माया। अगला है हाल ही में नासा के मॉक्सी नामक उपकरण ने मंगल ग्रह पर CO2 से ऑक्सीजन बनाने की उपलब्धि हासिल कर ली है, मॉक्सी नामक उपकरण। नेक्स्ट है भारतीय नौसेना ने 32 साल की सेवा के बाद आईएनएस अजय को मुंबई में सेवा मुक्त किया है। संयुक्त अरब अमीरात ने नवंबर 2022 में राशिद नामक अपना पहला चंद्र रोवर लॉन्च करने की घोषणा किया है। संयुक्त अरब अमीरात ने राशिद नामक अपना पहला चंद्र रोवर लॉन्च करने की घोषणा किया है। 2 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत को कमीशन किया। कहाँ से? कोचिन शिपयार्ड से आईएनएस विक्रांत को। नेक्स्ट है हाल ही में चीन ने पहले पूरी तरह सौर ऊर्जा संचालित मानव रहित वायुयान क्यूमिनजियोंग 50 या मॉर्निंग स्टार 50 का सफल परीक्षण किया। यह 20 से 100 किलोमीटर की ऊंचाई तक उड़ सकता है। नेक्स्ट है भारतीय नौसेना ने प्रोजेक्ट 17 ए के तहत निर्मित तीसरे युद्धपोत तारागिरी को मुंबई में लॉन्च किया। इसका निर्माण मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा किया गया। नेक्स्ट है पर्वत प्रहार। यह भारतीय सेना ने लद्दाख में चौदह सौ चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर इस अभ्यास का आयोजन किया। पर्वत प्रहार चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर लद्दाख में। अगला है ककाड़ू 2022 ऑस्ट्रेलिया में आयोजित बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास भारत के आईएनएस सतपुड़ा तथा पी एट आई समुद्री गश्ती विमान ने हिस्सा लिया ककाड़ू 2022 में। नेक्स्ट देखते हैं अगस्त 2022 के वन लाइनर। एक्सरसाइज स्काईलाइट भारतीय सेना द्वारा अंतरिक्ष में अपनी क्षमताओं को बढ़ाने तथा हमले की स्थिति में उपग्रह संचार प्रणालियों की मजबूती का परीक्षण करने के लिए इस अभ्यास का आयोजन किया गया। अगला है आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर भारत ने श्रीलंका को डोर्नियर 228 विमान उपहार में दिया। इसका उद्देश्य भारत श्रीलंका सुरक्षा तथा आपसी विश्वास को बढ़ाना है। नेक्स्ट है रूस में आयोजित बहुराष्ट्रीय युद्धाभ्यास वोस्तोक 2022 में भारतीय सेना की टुकड़ी गोरखा राइफल्स ने भाग लिया। वोस्तोक 2022 में भारतीय सेना की टुकड़ी गोरखा राइफल्स भाग लिया था, जो रूस में आयोजित हुआ था।
नेक्स्ट है, भारतीय तटरक्षक बल ने राष्ट्रीय समुद्री खोज और बचाव अभ्यास क्या सेरेक्स 2022 का आयोजन कहाँ किया? तो चेन्नई में किया। भारतीय तटरक्षक बल ने कौन सा सेरेक्स 22 का आयोजन चेन्नई में किया। अगला है, हाल ही में दक्षिण कोरिया ने अपना पहला चंद्र मिशन दानूरी को फ्लोरिडा के Cape Canaveral Space Force Base से लॉन्च किया। दक्षिण कोरिया ने इसे नासा के सहयोग से लॉन्च किया। नाम क्या दिया? दानूरी, पहला चंद्र मिशन था। हाल ही में इसरो ने अपना three D virtual space museum spark launch किया। इसके जरिए लोग इसरो के इतिहास तथा लॉन्च से जुड़े तस्वीर तथा वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट है, आईआईटी हैदराबाद तथा centre for cellular and molecular biology ने भारत का पहला three D printed artificial cornea विकसित किया। इसका ट्रायल खरगोश की आंख में प्रत्यारोपित कर किया गया है। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में गतिविधियों की निगरानी के लिए उत्तराखंड में भारत की पहली वेधशाला स्थापित की जाएगी। यह अंतरिक्ष मलबे की निगरानी में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। अगला है, भारतीय नौसेना की पांच महिला अधिकारियों के दल ने अरब सागर में अपना पहला समुद्री निगरानी मिशन को पूरा किया। उन्होंने यह मिशन डोर्नियर 2028 विमान से पूरा किया। नेक्स्ट है, आज़ादी की अमृत महोत्सव के तहत इसरो ने S S L V Azadi sat नामक सबसे छोटे रॉकेट को लॉन्च किया। इसे अंतरिक्ष में तिरंगा फहराने के लिए लॉन्च किया गया था। अमृत महोत्सव के तहत इसरो ने S S L V Azadi sat नामक छोटे रॉकेट को लॉन्च किया। अगला है जुलाई 2022 के वन लाइनर। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कोलकाता में प्रोजेक्ट सत्रह ए के तहत निर्मित चौथा युद्धपोत I N S Dunagiri को लॉन्च किया। इसका निर्माण Garden Reach Ship Builders Limited द्वारा किया गया था। कोलकाता में प्रोजेक्ट सत्रह के तहत I N S Dunagiri. ISRO के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने बेंगलुरु के नेहरू तारामंडल में मानव अंतरिक्ष उड़ान एक्सपो का उद्घाटन किया। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय नौसेना के लिए निर्मित पहले पायलट रहित यात्री ड्रोन वरुण को लॉन्च किया। पहले पायलट रहित यात्री ड्रोन वरुण को लॉन्च किया। नेक्स्ट है, 16 जुलाई को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 35 वर्षों की सेवा के बाद आईएनएस सिंधु ध्वज को भारतीय नौसेना से सेवा मुक्त किया। नेक्स्ट है, हाल ही में इसरो द्वारा संचालित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र ने त्रिपुरा में स्पेस ऑन व्हील्स नामक मोबाइल प्रदर्शनी को लॉन्च किया। इसमें चंद्रयान, मंगलयान, नेविगेशन उपग्रह आदि के मॉडल शामिल है। हाल ही में रूस ने वर्ष 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को छोड़ने का निर्णय लिया है। Drug controller general of India ने सर्वाइकल कैंसर से लड़ने के लिए निर्मित भारत की पहली वैक्सीन सेरावैक्स को मंजूरी दी है। इस वैक्सीन का निर्माण सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा किया गया है, सर्वाइकल कैंसर से लड़ने के लिए सेरावैक्स।
नेक्स्ट है, भारत के आंध्र प्रदेश की रहने वाली 19 वर्षीय जानवी डंगोती एनालॉग अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र AATC की सबसे कम उम्र की एनालॉग अंतरिक्ष यात्री बन गई है। नेक्स्ट है, भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत INS Vikrant को 15 अगस्त 2022 को आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर नौसेना में शामिल किया जाएगा। हाल ही में इसका चौथा परीक्षण पूरा किया गया। इसका निर्माण कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है, केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने IIT Hyderabad में भारत की पहली स्वायत्त नेविगेशन सुविधा तिहान का उद्घाटन किया। यह मानव रहित जमीनी और हवाई वाहनों को विकसित करने की अत्याधुनिक प्रणाली है तिहान। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने पहला एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर भारतीय नौसेना एयर स्क्वाड 324 INS 324 को INS देगा को विशाखापट्टनम में शामिल किया है। नेक्स्ट है, भारतीय विज्ञान संस्थान के शोधकर्ताओं ने आर्यभट्ट वन नामक एनालॉग चिपसेट विकसित किया है। यह चिपसेट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित एप्लीकेशन को तेज बनाने में सहायक होगा। नेक्स्ट देखते हैं जून 2022 के वन लाइनर। हाल ही में ईरान ने स्वदेशी रूप से निर्मित ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजाना अंतरिक्ष में लॉन्च किया है। ईरान ने स्वदेशी रूप से निर्मित ठोस ईंधन वाला रॉकेट जुलजाना अंतरिक्ष में लॉन्च किया है। New space India limited NSIL ने इसरो द्वारा निर्मित संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी फोर को लॉन्च किया है। हाल ही में दक्षिण कोरिया ने स्वदेशी रूप से निर्मित अंतरिक्ष रॉकेट नूरी को सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। अगला है, हाल ही में नासा द्वारा चंद्रमा के चक्कर लगाने के लिए कैपस्टोन अंतरिक्ष यान लॉन्च किया गया। एशिया का सबसे बड़ा और भारत का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप उत्तराखंड में एक पहाड़ी पर स्थापित किया गया है। यह टेलीस्कोप आकाश में होने वाली खगोलीय घटनाओं का सर्वेक्षण करने में मदद करेगा। अगला है, शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा वर्ष दो हज़ार उनतीस में द विंची मिशन लॉन्च किया जाएगा। शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए द विंची मिशन लॉन्च किया जाएगा दो हज़ार उनतीस में। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने जानवरों के लिए विकसित भारत का पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन एनकोवैक्स लॉन्च किया है। इसे हरियाणा स्थित आईसीआर एनआरसी द्वारा विकसित किया जाएगा। नेक्स्ट है, चीन ने बिजली प्राप्ति के लिए अंतरिक्ष में सौर ऊर्जा संयंत्र लगाने की योजना बनाई है। इसके लिए चीन 2028 में एक सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजेगा। अंतरिक्ष में सौर ऊर्जा संयंत्र लगाने की योजना बनाई है। नेक्स्ट है, चीन के वैज्ञानिकों द्वारा चंद्रमा का सबसे बड़ा भूवैज्ञानिक मानचित्र जारी किया गया है। नेक्स्ट है मई 2022 के वन लाइनर। एक मई दो हज़ार एक मई से सत्ताईस मई तक नाटो द्वारा देशों द्वारा डिफेंडर यूरोप 2022 तथा स्विफ्ट रिस्पांस 2022 युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया। एक मई से 27 मई तक नाटो देशों के द्वारा डिफेंडर यूरोप 2022 तथा स्विफ्ट रिस्पांस 2022 युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया।
अगला है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मुंबई मझगांव डॉक शिपयार्ड में दो युद्धपोत आईएनएस सूरत तथा आईएनएस उदयगिरी को लॉन्च किया है। कहाँ से? तो मुंबई मझगांव डॉक शिपयार्ड से। आईएनएस सूरत प्रोजेक्ट पंद्रह बी के तहत निर्मित चौथा युद्धपोत है, जबकि उदयगिरी प्रोजेक्ट सत्रह ए के तहत निर्मित तीसरा जहाज है। अगला है, sky route aerospace private limited ने विक्रम वन रॉकेट के तीसरे चरण कलाम हंड्रेड रॉकेट का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। नेक्स्ट है, garden reach ship builders and engineers ने L and T ship buildings के सहयोग से भारतीय नौसेना सर्वेक्षण पोत आईएनएस निर्देशक को चेन्नई में लॉन्च किया है। अगला है, भारतीय नौसेना के चौंतीस साल की सेवा के बाद गोदावरी श्रेणी के निर्देशित मिसाइल पोत आईएनएस गोमती को मुंबई में सेवा मुक्त किया गया है। अगला है, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत एनआईटी तिरुचिरापल्ली में अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर परम पोरुल का उद्घाटन किया गया। परम पोरुल कहाँ किया गया है? तो एनआईटी तिरुचिरापल्ली में। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत आईआईटी गांधीनगर में परम अनंत सुपर कंप्यूटर राष्ट्र को समर्पित किया गया है। अमेरिका के फ्लोरिडा विश्वविद्यालय में पहली बार चंद्रमा से लाए गए मिट्टी को अंकुरित करने की हासिल की है। मिट्टी में बीज को अंकुरित करने की हासिल की है। इसमें एरबिडोप्सिस थैलियाना नामक पौधे का बीज उगाया गया है। एरबिडोप्सिस थैलियाना नामक पौधे के बीज को उगाया गया है। कहाँ से? तो चंद्रमा से लाए गए मिट्टी में। नेक्स्ट है, चीन के वैज्ञानिकों ने सौर मंडल से बाहर पृथ्वी जैसे रहने योग्य ग्रहों की खोज के लिए close by habitable exoplanet survey C H E S योजना बनाई है। हाल ही में भारत और बांग्लादेश की नौसेनाओं के बीच कोऑर्डिनेट पेट्रोल कॉर्पेट के चौथे संस्करण का आयोजन किया गया है। अगला है, अप्रैल 2022 के चीन ने एक नए उपग्रह जोंगजिंग सिक्स डी को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। जोंगजिंग सिक्स डी। चीन ने लॉन्ग मार्च फोर सी रॉकेट के जरिए नया पृथ्वी अवलोकन उपग्रह गोफेन थ्री जीरो थ्री को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। भारतीय सेना तथा डीआरडीओ ने राजस्थान के पोखरण से Pinaka M K one rocket system का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अगला है, भारतीय तटरक्षक बल ने गुजरात के भरूच में तटरक्षक जहाज ऊर्जा प्रवाह को नौसेना में शामिल किया है। कहाँ से? गुजरात के भरूच में। भारतीय तटरक्षक बल ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा निर्मित advance light helicopter Dhruv mark third को नौसेना में शामिल किया है। नेक्स्ट है, भारतीय सेना के त्रिशक्ति कोर ने पश्चिम बंगाल में कृपान शक्ति अभ्यास का आयोजन किया है। त्रिशक्ति कोर ने पश्चिम बंगाल में कृपान शक्ति का अभ्यास किया है। भारतीय नौसेना ने मुंबई में मझगांव डॉक लिमिटेड में प्रोजेक्ट 75 के तहत निर्मित छठी तथा आखिरी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी बागसिर का उद्घाटन किया। प्रोजेक्ट 75 के तहत फ्रांस के सहयोग से छह पनडुब्बियों को निर्माण किया गया है। आखिरी कौन है? पनडुब्बी बागसिर। अगला है, रूस ने दुनिया का सबसे शक्तिशाली अंतर्महाद्वीपीय परमाणु सक्षम ballistic missile R S twenty eight Sarmat का परीक्षण किया है।
स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन का उपयोग करने वाली इंडिगो एशिया की पहली एयरलाइन बन गई है। यूएसए तथा जापान के बाद भारत स्वयं की नेविगेशन प्रणाली बनाने वाला दुनिया का तीसरा देश बन गया है। यूएसए जापान के बाद भारत तीसरा देश बन गया है। भारत ने डीआरडीओ द्वारा विकसित दुनिया के उन्नत टैंक रोधी गाइडेड मिसाइल हेलिना का पोखरण राजस्थान में सफलतापूर्वक परीक्षण किया। नेक्स्ट है, नासा द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए पहला निजी अंतरिक्ष यात्री मिशन एक्सियोम मिशन वन या एक्स वन लॉन्च किया जाएगा। अगला है, इजराइल ने दुनिया की पहली ऊर्जा आधारित लेजर मिसाइल रक्षा प्रणाली आयरन बीम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। किसने? इजराइल ने लेजर मिसाइल आयरन बीम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। भारतीय स्टार्टअप पिक्सेल ने स्पेस एक्स के सहयोग से अपना पहला पूर्ण विकसित वाणिज्यिक उपग्रह शकुंतला सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। नेक्स्ट देखते हैं मार्च 2022 के वन लाइनर। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत आईआईटी खड़गपुर में सुपर कंप्यूटर परम शक्ति राष्ट्र को समर्पित किया गया है। पश्चिमी नौसेना कमान ने मुंबई में प्रस्थान नामक अपतटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया। उत्तर कोरिया ने होनसोंग सत्रह बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया। इस मिसाइल को मोनेस्टर मिसाइल नाम दिया गया है। उत्तर कोरिया ने होनसोंग 17 बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया और नाम क्या दिया? मोनेस्टर मिसाइल नाम दिया। डीआरडीओ ने अंडमान निकोबार से सतह से सतह पर मार करने वाली सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का परीक्षण किया। नाटो के सदस्य देशों ने नॉर्वे में कोल्ड रिस्पांस 2022 सैन्य अभ्यास का आयोजन किया। अगला है, इसरो ने आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा के सतीश धवन केंद्र से एसएसएलवी के ठोस ईंधन आधारित बूस्टर चरण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। नेक्स्ट है, centre for development of advance community C DAC ने आईआईटी रुड़की से सुपर कंप्यूटर परम गंगा को स्थापित किया है। C S I R N L द्वारा विकसित भारत के पहले स्वदेशी फ्लाइंग ट्रेनर हंस एनर्जी को पुडुचेरी में समुद्री परीक्षण किया गया है। ईरान ने स्वदेश निर्मित दूसरा उपग्रह नूर टू को पृथ्वी की निचली कक्षा में सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है। अगला है, इसरो के मिशन चंद्रयान टू ने चंद्रमा पर आर्गन फोर्टी गैस की खोज की है। यह चंद्रमा के सबसे बाहरी आवरण में मौजूद है। चीन की मानव रहित पनडुब्बी होइंदुंग ने वन ने पृथ्वी के सबसे गहरे बिंदु मेरियाना गर्त पर पहुंचने का नया रिकॉर्ड बनाया। चीन के मानव रहित पनडुब्बी होइदू वन ने पृथ्वी के सबसे गहरे बिंदु मेरियाना गर्त पर पहुंचने का नया रिकॉर्ड बनाया है। अगला है फरवरी 2022 के वन लाइनर। भारतीय नौसेना के लिए पांचवी स्कॉर्पियन पनडुब्बी बागिर का पहला समुद्री परीक्षण किया गया। ज्ञात है इसे प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत भारत फ्रांस के सहयोग से छह स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियों का निर्माण करेगा। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने भारतीय तटरक्षक बल को पांचवा पोत आईसीजीएस सक्षम सौंप दिया है। इजराइल ने सी डोम नामक नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया है। नेक्स्ट है, भारतीय विज्ञान संस्थान द्वारा भारत में सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में से एक परम प्रवेगा को शुरू किया गया। परम सिद्धि एआई भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है, परम सिद्धि एआई।
अगला है, नासा ने वर्ष 2031 तक अंतरिक्ष अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में अपना संचालन बंद करने की घोषणा की है 2031 तक। रूस 2024 में बंद करेगा। बांग्लादेश और अमेरिका की वायुसेना ने ढाका में कोप साउथ 22 युद्धाभ्यास का आयोजन किया। इसरो के अंतरिक्ष उपग्रह चंद्रयान टू ने पहली बार सौर प्रोटॉन घटनाओं का पता लगाया है। शोधकर्ताओं द्वारा अब तक की सबसे बड़ी आकाशगंगा अल्सियोनियस की खोज की गई, जो सूर्य से 240 अरब गुना बड़ा है। ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने हिमालय से तीन गुना बड़े पहाड़ की खोज किया है, जिसे सुपर माउंटेन नाम दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने हिमालय से तीन गुना बड़े पहाड़ों के नाम, पहाड़ों की खोज किया है, जिसे सुपर माउंटेन नाम दिया गया है। नासा के पार्कर सोलर प्रोब मिशन ने अंतरिक्ष में पहली बार शुक्र ग्रह के सतह की तस्वीरें ली। ये तस्वीरें शुक्र ग्रह की विशिष्ट भौगोलिक स्थिति को उजागर करती है। अगला है, भारत ने अमेरिका कंपनी बोइंग से बारहवां पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान पी एट आई प्राप्त किया है। नेक्स्ट है जनवरी 2022 के वन लाइनर। पश्चिमी नौसेना कमान ने अरब सागर में संयुक्त समुद्री अभ्यास पश्चिमी लहर का आयोजन किया है। अगला है, अंडमान निकोबार नौसेना कमान ने स्वदेश निर्मित दो advance light helicopter Dhruv M K thirty को शामिल किया है। इसका निर्माण एच ए एल द्वारा किया गया है। इसका उपयोग खोज और बचाव मिशन के लिए किया जाएगा। अगला है, रूस, चीन तथा ईरान की नौसेनाओं ने ओमान की खाड़ी में चीरू 2022 नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया गया। रूस, चीन तथा ईरान। नाटो के सदस्य देशों ने 24 जनवरी से 4 फरवरी तक भूमध्य सागर में नेपच्यून स्ट्राइक 2022 नामक समुद्री अभ्यास किया है। जनवरी 2022 में दक्षिण अफ्रीका ने पूर्णतः अफ्रीका में निर्मित पहला स्वदेशी उपग्रह तारामंडल M D A sat one launch किया है। भारत और रूस के नौसेनाओं ने अरब सागर में पैसेज एक्स युद्धाभ्यास का आयोजन किया है। भारत और रूस के नौसेनाओं ने अरब सागर में पैसेज एक्स युद्धाभ्यास का आयोजन किया है। इसरो ने तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के क्रायोजेनिक इंजन विकास का सफल परीक्षण किया है। अगला है, क्वाड देश भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया तथा जापान के अतिरिक्त कनाडा और दक्षिण कोरिया ने पश्चिम प्रशांत में पनडुब्बी रोधी युद्ध अभ्यास सी ड्रैगन 2022 का आयोजन किया है। अगला है, उत्तर कोरिया तथा बैलिस्टिक मिसाइल हॉनसोंग बारह सफल परीक्षण किया गया है। नेक्स्ट है, आंध्र प्रदेश की जानवी डोंगोली नासा के अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम को पूरा करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है जानवी डांगोली। रूस ने दुनिया के सबसे भारी सुपरसोनिक लड़ाकू विमान व्हाइट स्वान टी यू एक सौ साठ एम बॉम्बर का पहली बार आसमान में उड़ान परीक्षण किया है। इजराइल ने Arrow three anti ballistic missile का सफल परीक्षण किया है। अगला है, एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स द्वारा चलाए जा रहे स्टारलिंक प्रोजेक्ट के तहत उनचास स्टारलिंक उपग्रहों को लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य दुनिया भर के हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस उपलब्ध कराना है। भारत सरकार ने advance light helicopter A L H M K third के निर्यात हेतु मॉरिशस के साथ अनुबंध किया है।
नासा द्वारा लॉन्च किया गया पार्कर सोलर प्रोब मिशन सूर्य के बाहरी वातावरण में प्रवेश करने वाला पहला अंतरिक्ष यान बना है। डीआरडीओ तथा भारतीय वायुसेना ने पोखरण राजस्थान से स्टैंड ऑफ एंटी टैंक शांत मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना के लिए विकसित सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड टॉरपीडो को उड़ीसा के बालासोर में सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अगला है, नासा के वैज्ञानिकों ने सौर मंडल में एक बाह्य ग्रह की खोज की है जिसे जी जे तीन सौ सड़सठ बी नाम दिया गया है। नासा के वैज्ञानिकों ने सौर मंडल में एक बाह्य ग्रह की खोज की है जिसे जी जे तीन सौ सड़सठ बी नाम दिया है। इजराइल ने एडवांस हेरॉन ड्रोन भारत को सौंपे हैं जिसे लद्दाख सेक्टर में भारतीय सीमा की सुरक्षा हेतु तैनात किया जाएगा। Heron drone. Bharat की निजी अंतरिक्ष कंपनी स्काई रूट एरोस्पेस इसरो की मदद से अपना पहला रॉकेट विक्रम वन को वर्ष 2022 के अंत तक लॉन्च करेगी। डीआरडीओ द्वारा विकसित सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल प्रलय का उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से सफल परीक्षण किया गया। कहाँ से? प्रलय का। नेक्स्ट है दिसंबर 2021 के वन लाइनर। 18 दिसंबर को डीआरडीओ ने अब्दुल कलाम द्वीप से परमाणु सूक्ष्म बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्री का सफल परीक्षण किया है। जापान ने दुनिया का पहला ड्यूल मोड वाहन का निर्माण किया है। यह वाहन सड़कों के साथ साथ रेल की पटरियों पर भी चलेगा। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने दुनिया के सबसे बड़ा और शक्तिशाली telescope James Webb French Guiana से एरियन फाइव रॉकेट के जरिए लॉन्च किया है। डीआरडीओ ने उड़ीसा के चांदीपुर से स्वदेशी हाई स्पीड हीट अभ्यास का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अगला है, नासा द्वारा अगस्त 2022 में साइके मिशन लॉन्च किया जाएगा। यह मिशन मंगल और बृहस्पति के बीच स्थित साइके नामक क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करेगा। साइके मिशन। भारत अपना पहला मानव युक्त मिशन गगनयान 2022 की जगह अब 2023 में लॉन्च करेगा। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने कैनेडी स्पेस सेंटर से फॉल्कन नाइन रॉकेट के जरिए नया एक्सरे मिशन लॉन्च किया है जो ब्रह्मांड की रहस्यमयी वस्तुओं को पता लगाएगा। भारतीय वायुसेना ने एस फोर हंड्रेड मिसाइल का पहला स्क्वाड्रन पंजाब में भारत पाकिस्तान सीमा पर तैनात किया है। भारत ने रूस से एस फोर हंड्रेड मिसाइल की खरीद हेतु समझौता किया है। अगला है, भारतीय नौसेना ने बत्तीस साल बाद आईएनएस खुखरी को सेवामुक्त कर दिया है। यह स्वदेश निर्मित मिसाइल कॉर्वेट में से पहला जहाज था। जहाज का सेवामुक्त समारोह विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में आयोजित किया गया है। रूस ने भारी वाहन रॉकेट अंगारा ए फाइव का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। रूस ने अंगारा ए फाइव को। भारतीय नौसेना के लिए गार्डन रीच शिप बिल्डर्स एवं इंजीनियर्स ने भारत का पहला बड़ा सर्वेक्षण पोत संध्या लॉन्च किया है। अगला है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने भविष्य के अंतरिक्ष अभियानों के लिए दस व्यक्तियों का चयन किया है, जिनमें से एक भारतीय मूल के अनिल मेनन भी शामिल है भविष्य के अंतरिक्ष अभियानों के लिए। नेक्स्ट है, सात दिसंबर को डीआरडीओ ने उड़ीसा के चांदीपुर प्रशिक्षण रेंज से vertical launch short range missile का सफल परीक्षण किया है।
अगला है नवंबर 2021 का। चीन ने पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगमू को लॉन्ग मार्च छः रॉकेट द्वारा अंतरिक्ष में लॉन्च किया है। चीन के शेनझोउ तेरह अंतरिक्ष मिशन के तहत वांग यंपिंग अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री बन गई। शेनझोउ तेरह अंतरिक्ष मिशन के तहत वांग यंपिंग। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने दुनिया का पहला डर्ट मिशन लॉन्च किया है। हैदराबाद में स्थित स्काई रूट एरोस्पेस ने भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन धवन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। भारतीय नौसेना ने स्वदेश निर्मित चौथी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी आईएनएस बेला को मुंबई के नेवल डॉकयार्ड में शामिल किया है। भारत और जापान चंद्रमा पर एक संयुक्त mission LUPEX lunar polar exploration mission को लॉन्च करेगा। यह मिशन चंद्रमा के ध्रुवीय क्षेत्र को पता लगाएगा। भारत और जापान चंद्रमा पर एक संयुक्त मिशन लुपेक्स लॉन्च करेगा। ये था पूरे एक साल का रक्षा, राष्ट्रीय एवं प्रौद्योगिकी से जुड़े प्रश्न। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।